हाय गाइस, आज की इस वीडियो में uh, हम देखेंगे कि हम ESP32 का hardware button कैसे यूज़ कर सकते हैं। uh, जैसे कि आप जानते होंगे ESP32 में दो टाइप के बटन होते हैं, एक बूट और एक रीसेट बटन। सो एक ये boot button होता है जिसको हम यूज़ कर सकते हैं as a like button input के लिए, और इसमें एक एलईडी भी होते हैं इनबिल्ट, तो उसको भी हम यूज़ कर सकते हैं। तो हम उस बटन के थ्रू हम इस एलईडी को जलाने की कोशिश करेंगे। अब आप कहोगे कि यार ज़रूरत क्या है? ज़रूरत यह है कि कई बार हम लॉजिक लिखते हैं और हम हर बार टाइम वेस्ट नहीं करना चाहते कि वो लॉजिक, जैसे मान लो अल्ट्रासोनिक सेंसर के थ्रू हम डेटा लेते हैं और एक पर्टिकुलर वैल्यू पे हम ट्रिगर करते हैं कोई लॉजिक कि एपीआई में हम लाइक पोस्ट करें या कुछ करें, तो उस टाइप के लॉजिक्स को टेस्ट करने के लिए ये चीज़ काफ़ी सही है। आप सिर्फ लॉजिक लिखो और ये बटन पे उसको एग्जीक्यूट करवाओ, जब लॉजिक ठीक हो जाए उसके बाद फिर आप सेंसर वेंसर से जोड़ो। तो मेरा काफ़ी हेल्पफुल रहा था ये जब मैंने डोर बेल वाला प्रोग्राम बनाया था, क्योंकि हर बार ट्रिगर करवाना अलेक्सा से ये पॉसिबल नहीं था और काफ़ी इरिटेटिंग भी था, तो उस टाइम ये काफ़ी काम आया था। तो ये काफ़ी सही चीज़ है। तो ये वर्क कैसे करेगा ये देखिए। अब जैसे ये बटन है boot button, जब मैं इस पर क्लिक करूँगा तो ये एलईडी जलेगी। तो जब तक क्लिक करे रखूँगा, प्रेस करे रखूँगा तो एलईडी जलती है। तो अब थोड़ा सा इसका प्रोग्राम देख लेते हैं, इसको कैसे हम बनाना है। बहुत छोटा सा और सिंपल प्रोग्राम है ये। अब इसमें देखिए मैंने पिन बोर्ड को क्या करा है, इनपुट में डाला है। तो क्या है कि जो बटन है वो डिजिटल पिन ज़ीरो पे अटैच हुआ हुआ है, ठीक है, और जो टू पिन है वो एलईडी पे अटैच हुई हुई है। तो इसमें आप कुछ भी चेंज नहीं कर सकते क्योंकि ये inbuilt फंक्शनैलिटी है और मोस्टली ESP32 में इस, यही इसी पिन पे रजिस्टर हैं दोनों चीज़ें, तो आप स्ट्रेट फॉरवर्ड इसको यूज़ कर सकते हो। तो इसमें पिन ज़ीरो पे ये है और पिन टू पे आउटपुट है। तो इनपुट का मतलब वही है कि हम इनपुट ले रहे हैं तो बटन दबाएंगे, एक इनपुट जाएगा ESP32 में, और आउटपुट का मतलब एलईडी है, आउटपुट देगी, तो इसके लिए आउटपुट हमने कर दिया है। अब ये लूप चलता रहता है। अब लूप में क्या हुआ कि हम एक, हम, हमें इनपुट भी लेना पड़ेगा ना कि बटन दबा हुआ है नहीं दबा हुआ, उसको टेस्ट करने के लिए। तो वहाँ पे डिजिटल रीड हम यूज़ कर रहे हैं कि कौन सी पिन पे, पिन ज़ीरो पर। इसकी स्टेट हम देख रहे हैं। अब बाय डिफ़ॉल्ट ये हाई रहती है हमेशा, ये इस तरह का मैकेनिज्म उन्होंने बना रखा है। और जब हम बटन दबाएंगे एक्चुअली जब ये लो हो जाती है, तो इसलिए हमने उसका, उसके अकॉर्डिंग ये प्रोग्राम बनाया है। अब अगर स्टेट अगर हाई है, पहले से हाई है मतलब बटन दबा नहीं हुआ है, तो ये लाइट नहीं जलेगी। अगर हमने बटन दबाया तो ये लाइट जलेगी। तो जैसा कि आप देख रहे हैं कि डिजिटल राइट को हमने टू कर रखा है क्योंकि आउटपुट है तो उसको हम राइट कर रहे हैं टू से, और इसमें हाई दे रहे हैं। हाई मतलब एक वोल्टेज पास होएगी और इससे लाइट जल जाएगी। तो बस ये इतना सिंपल सा प्रोग्राम है। जब आप ये इसको रन कर देंगे तो ये आपको आउटपुट इसी तरह का आएगा। मैं एक बार और दिखा देता हूँ। क्लिक करोगे जलेगी, क्लिक करोगे। बहुत स्ट्रेट फॉरवर्ड प्रोग्राम है, बहुत काम का प्रोग्राम है और काफ़ी काम आएगा आपको अपने लॉजिक्स टेस्ट करने के लिए, सीरियल मॉनिटर को टेस्ट करने के लिए कि भाई ये चल रहा है नहीं चल रहा। और बेसिकली ESP32 को टेस्ट करने के लिए बहुत काम आता है।
तो मेरे ख्याल से आ, ये वीडियो आपको काफ़ी काम आने वाली है, और अगर काम आती है एक्चुअली तो लाइक और सब्सक्राइब कर देना ताकि मेरे को थोड़ी बहुत मोटिवेशन मिले वीडियो बनाने के लिए। और ये पर्टिकुलर वीडियो इंग्लिश में भी अवेलेबल है, तो अगर आपको हिंदी पसंद ना आ रही हो तो इंग्लिश में भी आप देख सकते हो, उसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। तो बहुत बहुत शुक्रिया आपका वीडियो देखने के लिए। Bye bye.